जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें, आप अपने जीवन में आगे बढ़ें, अपने करियर में आप ढेर सारी सक्सेस हासिल करें। आप जो भी पाना चाहते हैं, जो पॉजिटिव है आपके लिए, वो सब कुछ ईश्वर आपको ज़रूर दें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। डियर, जैसे कि कल हमने आप लोगों को बताया था, आप सब लोगों ने बहुत सारी सांत्वना दी, बहुत सारा समझाया, बहुत सारा प्यार दिया, बहुत अच्छा लगा। Thank you so much, उसके लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। किसी ने कहा था कि दीदी आप हमें फैमिली समझते ही नहीं हैं, अगर आप फैमिली समझते तो आप बिना पूछे ही हमसे बातें शेयर करते, लेकिन आपने तो हमें बताया ही नहीं, वो तो हमें पता चला, हमने पूछा तब आपने बताया, लेकिन अब आप लोगों ने कहा है तो ज़रूर बिल्कुल बताया करेंगे, और उसके लिए सॉरी। लेकिन अभी हम थोड़ा ठीक हैं, आप लोग टेंशन मत लीजिए। बहुत सारे लोगों ने पर्सनली मैसेज किया था, thank you so much हमें इतना प्यार देने के लिए और हमारे दर्द को अपना दर्द समझने के लिए। जिस तरह हम Feel कर पाते हैं चीज़ों को, जिस तरह हम चीज़ों से कनेक्ट हो पाते हैं, उसे आपने बिल्कुल उसी तरह से समझा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। डियर, आज का टॉपिक ये है कि जो आपके पार्टनर हैं, अभी उनके दिल दिमाग में आपको लेकर क्या चल रहा है, हुँ? और वो अभी आपको लेकर क्या Feel कर रहे हैं, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए। इसके लिए हमने थ्री ऑप्शंस दे दिए हैं। जो ऑप्शन आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करे, आप उस पाइल को चूज़ कर लीजिए और फिर आप अपनी रीडिंग देखिए, ठीक है। जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। डियर, आपने जिनके बारे में सोचकर पाइल नंबर वन चूज़ किया है, आप जानना चाहते हैं कि उनके दिल दिमाग में क्या चल रहा है, हुँ? उनकी करंट फीलिंग्स क्या हैं आपके लिए, वो अभी आपके लिए क्या Feel कर रहे हैं, हुँ? चलिए सबसे पहले हम इधर साइन और एलिमेंट्स की बात करते हैं। ये आपके भी साइन हो सकते हैं, आपके पार्टनर के भी साइन हो सकते हैं।
एरीज, लियो, सजिटेरियस भी है, मेष, सिंह, धनु राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन भी है, वृषभ, कन्या, मकर राशि, लेकिन जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस बहुत कम है, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसिस भी बहुत कम है, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि। तो डियर, ये जो पार्टनर है ना, जिनके लिए आप देखना चाहते हैं, जिनके बारे में आप जानना चाहते हैं, इनकी जो फीलिंग्स हैं, इनकी फीलिंग्स हम आपको एक सॉन्ग के थ्रू समझाते हैं, आपको समझने में आसानी होगी और हमें भी अच्छा लगेगा, थोड़ा सुकून मिलेगा। ठीक है। चांद मेरा नाराज़ है, ना बात करे ना मिलता है। चांद मेरा नाराज़ है, ना बात करे ना मिलता है। कैसे उसको समझाऊं, ना समझे रिश्ता दिल का है। कैसे उसको समझाऊं, ना समझे रिश्ता दिल का है। हफ्तों से कितने उसने ना बात की, मुझको पता भी नहीं किस बात की नाराज़गी। चांद मेरा नाराज़ है, ना बात करे ना मिलता है। कैसे उसको समझाऊं, ना समझे रिश्ता दिल का है। हुँ? ये फीलिंग्स हैं इनकी, ये एनर्जी है इनकी आपके लिए कि चांद मेरा नाराज़ है, ना बात करे ना मिलता है, कैसे उसको समझाऊं, ना समझे रिश्ता दिल का है। इधर फैमिली इशू बहुत स्ट्रॉन्ग है, कमिटमेंट इशू बहुत स्ट्रॉन्ग है। हम्म और पास्ट में बहुत ज़्यादा केयरलेस होने की वजह से, बहुत ज़्यादा इग्नोर करने की वजह से आपने कहीं ना कहीं अब अपने ऊपर ध्यान देना शुरू कर दिया है। हो सकता है कि आपने इनसे बातचीत करनी बंद कर दी हो और आप ज़्यादा से ज़्यादा अब अकेले रहना पसंद करते हैं, क्योंकि आपको पता है ना कि जो आत्मा का सफ़र है वहाँ पर अकेले ही चलना होता है। अब तक आप अकेले होने से डरते थे, अकेले हो जाने से डरते थे, आपको अकेलेपन से घुटन होती थी, आप किसी न किसी से बात करने लगते थे, आपको लगता था कि आप इनके बिना नहीं रह पाएंगे। लेकिन कभी-कभी ऐसा लगता है ना कि क्या सिर्फ हमें ही प्यार है, क्या सिर्फ मैं ही एफर्ट लगाऊं, क्या सब कुछ मेरे ऊपर ही टिका हुआ है? मतलब कि क्या ये पर्सन नहीं चाहता कि आप दोनों एक हों? क्या ये पर्सन नहीं चाहता कि शादी हो? हाँ, क्या सिर्फ आप ही चाहते हैं? क्या सिर्फ आप ही प्यार करते हैं? कभी-कभी ना किसी के ज़्यादा पीछे पड़ना भी अच्छा नहीं लगता कि उसे ये लगे कि ये तो पीछे ही पड़ गया मेरे। तो हमें यही लगता है कि यहाँ पर अभी आप दोनों के दरमियान नो कांटेक्ट की स्थिति है। इसका रीज़न फैमिली भी हो सकती है और इनकी फिनेंशियल स्थिति भी हो सकती है, क्योंकि हमें ये फिनेंशियली स्टेबल नज़र नहीं आ रहे हैं। ये जो आपके पर्सन हैं इनकी एज थर्टी प्लस है, समझ रहे हैं। बहुत सारे लोगों के पार्टनर ऐसे हैं जिनकी एज थर्टी प्लस है और काफ़ी ट्रेंडी टाइप के हैं। कुछ लोगों के पार्टनर ऐसे हैं जो अभी ट्वेंटी प्लस हैं, जो अभी बिल्कुल भी स्टेबल नहीं हैं, जो अभी अपने करियर बनाने में लगे हुए हैं और उन्हें फैमिली से बहुत ज़्यादा डर है। वो फैमिली के ख़िलाफ़ जाकर आपके लिए एक्शन नहीं ले सकते। लेकिन एक बात ये भी है कि वो आपसे प्यार तो करते हैं, पर आप ऐसे कब तक उनका इंतज़ार कर सकते थे? आप ऐसे कब तक इस रिश्ते को जैसे कि ज़बरदस्ती घसीटना, कब तक घसीट सकते थे? आपको ऐसा लगता था कि सामने वाले की तरफ से कुछ है ही नहीं, जो है मेरी तरफ से है। तो इसी वजह से हमें लगता है कि आपने बिल्कुल भी बातचीत करना बंद कर दिया है। तभी इनकी ये फीलिंग्स हैं कि चांद मेरा नाराज़ है, ना बात करे ना मिलता है, कैसे उसको समझाऊं ना समझे रिश्ता दिल का है। आप थक गए थे अपने रिश्ते को जोड़ते जोड़ते। जैसे होता है ना कि बहुत समय से इंतज़ार कर रहे हैं, बहुत समय से इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन एक समय आता है जब लिमिट क्रॉस हो जाती है इंतज़ार की, जब हद पार हो जाती है। तो अभी आप ज़्यादा से ज़्यादा हमें अपनी स्पिरिचुअलिटी पर ध्यान देते हुए नज़र आ रहे हैं। अब आपके पार्टनर के दिल में क्या चल रहा है? आपके जो पार्टनर हैं वो ना आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं।
वो करियर पे भी फोकस कर रहे हैं, न्यू बिगनिंग करने के बारे में भी सोच रहे हैं और आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं। अभी उन्हें पता है कि आपने मूव ऑन कर लिया है, आप उन्हें इतनी आसानी से माफ़ नहीं करेंगे, आप उनसे बात नहीं करेंगे। इस वजह से वो सिर्फ सोच रहे हैं कि आपसे कैसे बात की जाए, आपको कैसे मनाया जाए, आपको कैसे समझाया जाए। अंदर से बहुत ज़्यादा, जैसे कि होता है ना कि गिल्ट होता है किसी चीज़ का, जैसे कि हमने कुछ खो दिया हो हमारी गलती की वजह से, तो इन्हें वो Feel हो रहा है कि इन्होंने अपनी गलती की वजह से आपको खो दिया है। अब ये दिन रात सिर्फ आपके बारे में सोच रहे हैं, लोगों से पूछ रहे हैं कि क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, और इनके दिमाग में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी भर रही है, इनके अंदर बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं, इन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है, आप ये समझ लीजिए। और इन्हें पूरा यकीन है कि ये जिस दिन अपनी लाइफ में, अपने करियर में स्टेबल हो गए, दिन इन्हें कोई नहीं रोक पाएगा। देखिए डियर, इधर हम ये नहीं कहेंगे कि थर्ड पार्टी इशू है, इधर हम ये नहीं कहेंगे कि आ, किसी और के लिए इन्होंने आपको चीट किया, नहीं, इन्होंने अपने करियर को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दी है आपको देखते हुए। लेकिन जब आप चले आए इनकी ज़िंदगी से तो इन्हें इस बात का बहुत ज़्यादा एहसास हुआ कि मैंने क्या खो दिया है। इन्हें अब लगता है कि इनकी लाइफ ही आपके साथ कंप्लीट होती है। अब इन्हें ये समझ में आ गया है कि इन्हें कोई और समझने वाला नहीं है। इसी वजह से तो अंदर ही अंदर बहुत गिल्ट कर रहे हैं। ये कोशिश बहुत कर रहे हैं कि आपको याद ना करें ना करें और अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। समझ रहे हैं, अंदर से बहुत ही ज़्यादा परेशान है, बहुत ही ज़्यादा परेशान आप भी हैं। लेकिन अब एंजल्स ने कहीं ना कहीं आपको एक हिम्मत दे दी है अकेले चलने की, अपने अकेलेपन को एंजॉय करने की, सही और गलत की समझ करने की। समझ रहे हैं, अब आप अपनी एक्चुअल पावर में आ गए हैं, अब आप अपने फेमिनाइन एनर्जी में आ गए हैं, समझ रहे हैं। इसी वजह से अब आप इन्हें ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं दे रहे हैं, तो वो चीज़ें इन्हें बहुत खल रही हैं। उन सब चीज़ों की वजह से इन्हें बहुत घबराहट हो रही है, इन्हें लग रहा है कि कहीं आपकी लाइफ में कोई और तो नहीं आ गया। ये सब कुछ पाना चाहते हैं, ये प्यार भी पाना चाहते हैं, परिवार भी पाना चाहते हैं, ये अपनी लाइफ में, अपने करियर में सक्सेस भी पाना चाहते हैं, लेकिन ये सही से चल नहीं पा रहे हैं, ये चीज़ों को बैलेंस कर नहीं पा रहे हैं। बात सिर्फ इतनी है, अगर ये चीज़ों को बैलेंस करें तो इनके पास सब कुछ हो जाएगा, इनका प्यार भी मिल जाएगा, इनका परिवार भी मिल जाएगा। लेकिन ये पता है क्या है, कैसे इंसान है, अगर प्यार को टाइम देंगे तो करियर को टाइम नहीं देंगे, करियर को टाइम देंगे तो प्यार को टाइम नहीं देंगे। सबको बराबर टाइम दो, तभी चीज़ें बैलेंस रहती हैं। आप मैरिड हो, अनमैरिड हो, अगर आप किसी एक को ज़्यादा किसी एक को बिल्कुल कम इस तरह टाइम देंगे तो स्वाभाविक सी बात है आपके रिश्ते ख़राब हो जाएंगे। और इधर यही हुआ है। अब ये बहुत सारी चीज़ों को ख़त्म करके, हो सकता है कि फैमिली इशू बहुत स्ट्रांग हो क्योंकि एज डिफरेंस हो सकता है। कुछ लोगों के दरमियान हमें लगता है कि थोड़ा एज डिफरेंस है, कुछ लोगों के दरमियान थोड़ा फिनेंशियल इशू है। तो जो भी चीज़ें इन्हें रोक रही हैं ना करियर को छोड़कर, उन सारी चीज़ों को ये पीछे छोड़कर आपके पास आना चाहते हैं। बहुत ज़्यादा डीपली सोच रहे हैं कि बिना खुश रहना मुमकिन नहीं है। कोशिशें, ऐसा नहीं है कि उन्होंने कोशिशें नहीं की है, ऐसा नहीं कि इन्होंने किसी और से बात नहीं की, इन्होंने बात की है, मन को बहलाने की कोशिश की है, अपने मन को इधर उधर फंसाने की कोशिश की है। लेकिन होता है ना कि जिनसे हमारा दिल का कनेक्शन होता है, रूह का रिश्ता होता है, आत्मा हमेशा उनके लिए ही तड़पती है, आत्मा हमेशा उन्हें ही मिस करती है। तो इनकी आत्मा में सिर्फ आप बसे हैं। ये मन में भले किसी और को लाना चाहें पर ये कामयाब हो नहीं पा रहे हैं। और इसी वजह से ये समझ लीजिए कि हार ही मान के ये आपके पास आ रहे हैं, बहुत जल्दी आपके पास आएंगे। हमें ऐसा लगता है कि आप में से बहुत सारे लोगों को number one zero one zero दिख रहा होगा, दिख रहा है ना? एंजल्स कहना चाहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में एक न्यू बिगिनिंग बहुत जल्द होने वाली है। बस आपको धैर्य रखना है, जिस तरह आपने अब तक रखा है उसी तरह आपको अभी भी रखना है। आपके पार्टनर अपने करियर के बारे में सोचते हैं बहुत ज़्यादा, आपको भी अपने करियर के बारे में सोचना चाहिए। आपको एक बात पता होनी चाहिए कि आज के टाइम पे अगर आप सक्सेसफुल हैं अपनी लाइफ में, अगर आप इंडिपेंडेंट हैं, हर तरीके से स्टेबल हैं, तो दुनिया आपको जानेगी, दुनिया आपको पहचानेगी, दुनिया आपके पीछे भागेगी। लेकिन अगर आप कुछ भी नहीं हैं, आप कितना भी प्यार करते हो, लेकिन प्यार की कोई वैल्यू नहीं करता, समझ रहे हैं ना? कभी कभी ऐसा हो भी जाता है कि प्यार से बढ़कर लोगों के लिए कुछ नहीं होता, लेकिन उनकी फैमिली के लिए बहुत कुछ होता है। तो इस वजह से आपके पार्टनर अपनी स्टेबिलिटी पर फोकस कर रहे हैं, आप भी अपनी स्टेबिलिटी पर फोकस करिए, समझ रहे हैं? ये स्पेशली एंजल्स आपको समझाना चाहते हैं। आपकी ज़िंदगी में परिवर्तन आ रहा है धीरे धीरे, पहले से अब में बहुत सारा चेंज आया है, लेकिन ईश्वर अभी भी चाहते हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्यूचर पर ध्यान दें। आपके पार्टनर कहीं नहीं जाएंगे। कहते हैं ना कि आ, लौट के बुद्धू घर को आए, ये बुद्धू घर को ही आएंगे लौट के। अभी बस थोड़ी सी प्रॉब्लम है, वो ये है कि स्टेबल नहीं है, समझ रहे हैं, और फैमिली इशू है। इन्हें लगता है कि अगर ये स्टेबल हो जाएंगे तो फिर अगर फैमिली माने या ना माने, ये आपके साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ जाएंगे, आपको कमिटमेंट दे सकेंगे। अभी ये फैमिली के दम पर आपको कमिटमेंट नहीं देना चाहते, ये अपने दम पर आपसे शादी करना चाहते हैं, अपने दम पर आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, ना कि किसी और के दम पर, समझ रहे हैं? तो इसे भी आप पॉजिटिव तरीके से लीजिए।
इसे पॉजिटिव तरीके से लीजिए और ज़िंदगी में आगे बढ़िए। आपके जो पार्टनर हैं वो अभी आपको लेकर बहुत पॉजिटिव सोच रहे हैं, उनके मन में कोई नेगेटिव थॉट नहीं है आपके लिए, और जो गलती की है वो उसके लिए बहुत जल्द आपसे सॉरी बोलने वाले हैं। डियर, I hope आप समझ गए होंगे कि उनके दिल में इस वक्त क्या चल रहा है। उनके दिल में इस वक्त आपके पास आना चाहते हैं, आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं, आपके साथ न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं और आपसे थोड़ा सा वक्त चाहते हैं, जिससे आप उन्हें थोड़ा वक्त दें उनकी लाइफ में सक्सेस होने के लिए। हम्म जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर टू, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आपने जिनके बारे में सोचकर पाइल नंबर टू चूज़ किया है, आप जानना चाहते हैं कि इस वक्त वो आपके लिए क्या Feel कर रहे हैं, इस वक्त उनके दिल में क्या चल रहा है आपके लिए, हम्म उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए, सब कुछ डिटेल में बताने वाले हैं। चलिए सबसे पहले इधर साइन और एलिमेंट्स की बात कर लेते हैं। इधर जो बहुत स्ट्रॉन्ग साइन है वो है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, मतलब कि अर्थ साइन। ये आप हो सकते हैं, आपके पार्टनर हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है यहाँ पर एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि, आप हो सकते हैं, आपके पार्टनर हो सकते हैं। कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस भी है, और लेकिन जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस इधर भी बहुत कम है। डियर, हमें ऐसा लगता है कि आप किसी ऐसे व्यक्ति के लिए देख रहे हैं जो अपनी लाइफ को लेकर, अपनी फैमिली को लेकर, अपने प्यार को लेकर, अपने करियर को लेकर बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन की स्थिति में रहने वाले इंसान हैं। इन्हें खुद ही नहीं पता कि इनके लिए क्या बेस्ट है, इन्हें खुद ये नहीं पता कि इन्हें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। यूँ कहिए कि ये बेकार की चीज़ों में उलझने वाले इंसान हैं। अगर आप इन्हें सही रास्ता दिखाओगे तो इन्हें वो बात बकवास लगेगी, ये अपने हिसाब से ही करेंगे जो इन्हें करना है, आपकी बात नहीं सुनेंगे। लेकिन ये कहिए कि ये पता है बिना कुछ किए ये ज़िंदगी में सक्सेस चाहते तो है, लेकिन बिना कुछ किए, कोई मेहनत ना करनी पड़े, कर्म ना करना पड़े, एक्शन ना लेना पड़े, हम्म और इन्हें सब कुछ मिल भी जाए। तो साहस की बहुत ज़्यादा कमी है इनके अंदर, बहुत ज़्यादा।
ये लाइफ में कॉम्प्रोमाइज़ तो कर लेंगे, समझ रहे हैं, इन्हें पसंद हो ना पसंद हो जो चीज़ें, ये उसके साथ समझौता कर लेंगे, लेकिन ये एक्शन नहीं लेते। नहीं नहीं, ये एक्शन नहीं ले पाते। इन्हें भड़काना बहुत ही आसान है, इनके कान भरना बहुत ही आसान है, इनका अपना कोई सेंस नहीं है जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं। ये हर वक्त कंफ्यूजन की स्थिति में रहते हैं, मैं क्या करूं, मुझे तो समझ ही में नहीं आ रहा है कि मेरे लिए क्या बेस्ट है। और आप समझाओगे तो वो इन्हें समझ में भी नहीं आएगा। ये अपनी लाइफ में सक्सेस चाहते हैं, अबंडेंस चाहते हैं, कंप्लीशन चाहते हैं, एनलाइटमेंट चाहते हैं, सब कुछ चाहते हैं, लेकिन उसके लिए ये कर्म नहीं करना चाहते। ये बैलेंस चाहते हैं पर ये कर्म नहीं करना चाहते। और आप इनसे स्ट्रॉन्ग कनेक्शन Feel करते हैं, आप इनके साथ पास्ट लाइफ का रिश्ता महसूस करते हैं, आपको लगता है कि ये आपके जन्मों जन्म के साथी हैं। हुँ? ये पता है क्या सोचते हैं, जो भी करना है वो आप कर लो, जो भी करना है वो आप कर लो, इन्हें ना करना पड़े। ये कुछ नहीं करना चाहते, ये चाहते हैं कि आप करो। हमें ऐसा लगता है कि आपकी तरफ से या फिर इनकी तरफ से फैमिली इशू बहुत स्ट्रांग है, स्पेशली मदर इशू है। किसकी तरफ से है प्लीज़ बताइए। ये पता है क्या सोचते हैं आपके बारे में? इन्हें लगता है कि आप भी कुछ खास सीरियस नहीं है इन्हें लेके, आप अपनी लाइफ में बहुत मस्त हैं अपने दोस्तों के साथ। कोई है शायद आप दोनों के दरमियान जिसे लेकर ये हमेशा आपको लेकर डाउट करते हैं। इन्हें लगता है कि आप सिर्फ इन्हें दिखाते हैं कि आप इनसे प्यार करते हैं ये वो, वरना आप अपनी लाइफ में बहुत मस्त हैं। हो सकता है कि आपका कोई दोस्त हो और जिसे लेकर ये डाउट करते हो, और उसे लेकर हो सकता है कि कई बार झगड़ा भी हुआ हो, हम्म कई बार झगड़ा भी हुआ हो, और अभी इसी वजह से यहाँ पर हमें बहुत सारे लोग सेपरेट नज़र आ रहे हैं, बातचीत नहीं हो रही है उनके दरमियान। जब ये आपको भला बुरा बोल देते हैं कुछ भी, तो इन्हें गिल्ट तो होता है, इन्हें एहसास होता है कि इन्होंने गलत कहा आपसे, लेकिन कहते हैं ना कि थोड़ा बड़बोले टाइप के हैं, जो मुंह में आया वो बोल दिया, एक बार भी नहीं सोचा कि क्या होगा बाद में। ये आपको बहुत ज़्यादा मास्टरमाइंड समझते हैं, इन्हें लगता है कि आप इन्हें यूज़ करते हैं, इन्हें ये लगता है। हमने बताया ना कि मिसअंडरस्टैंडिंग कोई भी क्रिएट कर सकता है आपके रिश्ते में। जब तक ये मैच्योर नहीं होते ना, तब तक समझ लीजिए कि इन्हें भड़काना बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही ज़्यादा।
और लोग कामयाब भी हो जाते हैं। पहले ये आपको भला बुरा बोलते हैं, उसके बाद में ये आपसे माफ़ी मांगने की कोशिश करते हैं, फिर सॉरी बोलते हैं, फिर दुनिया भर के ड्रामे करते हैं आपके सामने कि माफ़ कर दो, गलती हो गई, अब नहीं होगा ऐसा। पर जैसा आप चाहते हैं ना, वैसा ये अभी करने वाले नहीं हैं। अभी थोड़ा सा समय लगेगा, थोड़ा सा आपको धैर्य रखना पड़ेगा, समझ रहे हैं? एंजल्स आपको कुछ समझाना चाहते हैं dear pile number two. Angels आपको कुछ सजेशन देना चाहते हैं, कुछ गाइडेंस देना चाहते हैं, लेकिन आप भी इस वक्त पता नहीं कहाँ खोए हुए हैं कि आप इस वक्त एंजल्स के दिए हुए गाइडेंस को इग्नोर कर रहे हैं। एंजल्स आपको कुछ बताना चाहते हैं। हमें पता है कि आप बहुत प्यारे, बहुत सिंपल, बहुत दयालु टाइप के इंसान हैं। आप ऐसे इंसान हैं कि खुद से पहले दूसरों के बारे में सोचना, अपने घर में अंधेरा करके दूसरों के घर का दीपक जलाना, ये आपका नेचर है। और आपके अंदर अंडरस्टैंडिंग बहुत ज़्यादा है। आप ना लोगों की खूबियाँ देखते हैं, खामियाँ नहीं देखते। आप ऐसे इंसान हैं और आप जिनसे प्यार करते हैं ना, उनकी खामियाँ तो आपको दिखती ही नहीं हैं। और इसी वजह से आप जिनके साथ अभी रिश्ते में हैं ना, इनकी खामियाँ आपको दिख ही नहीं रही हैं। ये कितनी भी गलतियाँ कर दें फिर भी आप इन्हें माफ़ कर ही देते हैं। आपको लगता है कि कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। तो आपका ये जो पेशेंस है ना, आपका जो इंतज़ार है ना, ये बरकरार रखिए। ये सच है कि एक दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। अभी जितने लोग सेपरेट है ना मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से, क्योंकि इंटरफेयर बहुत सारे लोगों का रहा है इसमें, हो सकता है कि स्पेशली इधर मदर इशू हो, थर्ड पार्टी इशू हो, ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग ही है, इसमें रियलिटी कुछ भी नहीं है, समझ रहे हैं? तो ये जो आपके पार्टनर है ना, ये रिकवरी चाहते हैं, ये इस रिश्ते को ठीक करना चाहते हैं, ये आपसे माफ़ी चाहते हैं, ये आपसे बोलना चाहते हैं कि तुम तो समझदार हो ना, मुझ में अकल नहीं है, मैं तो तुम्हारे सामने कुछ भी नहीं हूँ, तुम समझदार हो तो फिर समझ लो ना और माफ़ कर दो। तो ये आपसे माफ़ी चाहते हैं, ये इस रिश्ते में न्यू बिगिनिंग चाहते हैं, लेकिन अभी एक्शन लेने के बारे में नहीं सोच रहे हैं। ये सोच रहे हैं कि आप ही इन्हें कांटेक्ट करो। कुछ लोग होते हैं ना, गलती भी खुद ही करते हैं, रूठ भी खुद ही जाते हैं। तो गलती भी ये खुद भी करते हैं और रूठते भी खुद ही हैं। मतलब ये चाहते हैं कि आप इन्हें मनाओ। कभी-कभी इन्हें सडनली बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाती है आपको लेकर कि शायद आपके साथ कोई फ्यूचर नहीं है इनका।
आपके साथ कोई फ्यूचर नहीं है। और वो सिर्फ इस वजह से क्योंकि हमने बताया ना कि लोग मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट करते हैं आपको लेकर हैं, तो अभी ये चीज़ों को बैलेंस करना चाहते हैं और ये थोड़ा सा परेशान भी हो रहे हैं। जो इन्होंने गलतियां की हैं उसका इन्हें एहसास हो भी रहा है, समझ रहे हैं। हमें ऐसा लगता है कि ये कुछ ना कुछ एफर्ट्स लगाने की कोशिश करेंगे, अभी नहीं कर रहे हैं पर बहुत जल्दी करेंगे, समझ रहे हैं। लेकिन अगर आप सोचें कि शादी के लिए आपको कमिटमेंट दे दें और ये आपके साथ शादी कर ले फैमिली इशू होने के बावजूद, तो ये अभी वो सब करने के लिए रेडी नहीं है, ये समझ लीजिए। ये आपसे फिज़िकली बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट है, फिज़िकली बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट है, लेकिन सोल लेवल का कनेक्शन इधर बहुत कम लोगों के दरमियान हमें नज़र आ रहा है। डियर पाइल नंबर टू, इधर सोल लेवल का कनेक्शन नहीं है, इधर तो बस एक दूसरे को पा लेना है, एक दूसरे पर हुकूमत कर लेना है, इस तरह का कनेक्शन है। और ऐसे कनेक्शंस बहुत समय तक टिकते नहीं है, ध्यान रखना, हम्म टिकते नहीं है। या तो आप इस रिश्ते को स्पिरिचुअलिटी के लेवल पर ले जाओ तो ये रिश्ता टिकेगा, क्योंकि हमें आपकी तरफ से बहुत ज़्यादा नज़र आ रहा है। आपने हमेशा इन्हें प्यार दिया है, आप हमेशा देना चाहते हैं। आप तो ये भी नहीं सोचते कि मैं इतना दे रही हूँ, मैं इतना दे रहा हूँ और ये मेरे बारे में सोचता तक नहीं है, ये हमेशा कन्फ्यूज़न की स्थिति में रहता है, ये कभी भी ये नहीं सोचता कि मुझे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, ये कभी भी कोई एफर्ट्स नहीं लगाता, कभी भी ये मेरी खुशियों के बारे में नहीं सोचता। आप कभी सोचते ही नहीं, आपको लगता है कोई बात नहीं, वो नहीं करता तो क्या हुआ, मैं तो करती हूँ, मैं तो करता हूँ। मतलब कि हमने बताया ना, आप इनके प्यार में इतने खोए हुए हैं कि इनकी कोई भी बुराई आपको नज़र आती ही नहीं है। आपको लगता है हाँ कोई बात नहीं, नहीं करता कोई बात नहीं, एक दिन करने लग जाएगी, एक दिन करने लग जाएगा। वो सिर्फ इस वजह से क्योंकि इनके साथ आप एक सोलमेट कनेक्शन Feel करते हैं, एक पास्ट लाइफ का कनेक्शन Feel करते हैं। आपको लगता है कि इनका और आपका कई जन्मों का रिश्ता है, कई जन्मों का रिश्ता है, ये आप Feel करते हैं। इनका जो प्यार है ना वो रीजनेबल है, लेकिन आपका प्यार ना अनकंडीशनल है। आपके प्यार में कोई वजह नहीं है कि मैं तुम्हें इस वजह से चाहती हूँ, मैं तुम्हें इस वजह से चाहता हूँ। आप कभी नहीं कहते कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ, करता हूँ तो तुम भी मुझसे करो, नहीं, आपको लगता है ठीक है कोई बात नहीं, वो जितना दे रहा है इतना काफ़ी है। और कहीं ना कहीं सच्चा प्यार यही होता है कि हम किसी से कोई चाह ना रखें कि वो भी करे, वो भी करे, लेकिन कभी-कभी अपने पार्टनर से थोड़ी सी उम्मीदें तो हो जाती हैं ना कि काश वो भी करता, काश वो भी समझता। हम्म जैसे वो सॉन्ग है ना, मुझसे मोहब्बत का इजहार करता, मुझसे मोहब्बत का इजहार करता, काश कोई लड़का मुझे प्यार करता, काश कोई लड़का मुझे प्यार करता, मुझसे मोहब्बत का इजहार करती, मुझसे मोहब्बत का इजहार करती, काश कोई लड़की मुझे प्यार करती, काश कोई लड़की मुझे प्यार करती। आप मेल हो या फिर फीमेल हो, लेकिन थोड़ी सी तो ख्वाहिशें होती है ना, खुशी तो मिलती है ना जब हमें भी प्यार के बदले प्यार मिलता है। पर आप तो यूं ही खुश रहते हैं, मिल गया तो अच्छा और नहीं मिला तो अच्छा। हम्म लेकिन जो आपके पार्टनर है ना, ये थोड़ा इमेच्योर है, इन्हें अपनी गलतियों का एहसास तो होता है लेकिन ये जल्दी सॉरी नहीं बोलते हैं आपसे। हम्म और ये समझ लीजिए कि ये बिना कुछ किए ही चमत्कार की उम्मीद करके बैठते हैं कि मेरे बिना कुछ किए सब कुछ हो जाए, मुझे एक्शन भी ना लेना पड़े और ज़िंदगी नॉर्मल भी हो जाए, मुझे शादी की बात भी ना करनी पड़े और फैमिली वाले मान भी जाएं, मुझे कोई एफर्ट ना लगाना पड़े और सब कुछ हो भी जाए। तो ये थोड़े इस टाइप के हैं, होते हैं ना, थोड़ा आलसी टाइप के हैं ये। लेकिन देखते हैं आप इनका कब तक इंतज़ार करेंगे। हम्म आप में से बहुत सारे लोगों के दरमियान हमें इंटरकास्ट इशू नज़र आ रहा है, रिलीजन इशू नज़र आ रहा है, लेकिन आप बहुत ही ज़्यादा समझदार हैं। आप ना, आपने दुनिया देख ली है, आपको लगता है कि समझदारी में कुछ नहीं रखा, समझदारों में कुछ नहीं रखा। जो बहुत समझदार लोग होते हैं ना, वो दिमाग से गेम खेलते हैं। आपको कोई दिल से चाहने वाला इंसान चाहिए था, आपको ऐसा इंसान चाहिए था जो दिल से सोचे, अगर वो गुस्सा भी करे, जो भी बोले दिल से बोले, वो प्लानिंग ना करे आपके साथ। और आप चाहते थे कि कोई आपसे प्यार करे ना तो सिर्फ आपसे प्यार करे, आपकी पावर पोजीशन से प्यार ना करे। और आपको लगता है कि आज नहीं तो कल ये जो पर्सन है इन्हें एहसास होगा आपकी चाहत का और ये आपको दिल से प्यार करेंगे। आज नहीं करते कोई बात नहीं, लेकिन आप इनका इंतज़ार करने के लिए भी तैयार हैं कि आज नहीं तो कल इन्हें एहसास होगा और ये भी आपसे उतना ही प्यार करेंगे जितना आप इनसे प्यार करते हैं। हो सकता है कि कुछ लोग किसी न्यू पर्सन के लिए देख रहे हो, या फिर हो सकता है कि कुछ लोग ऐसे हैं जो काफ़ी समय से रिश्ते में हैं लेकिन वो अच्छी तरह से समझ रहे हैं कि उनके जो पार्टनर हैं वो अभी थोड़ा सा इमेच्योर हैं, लेकिन धीरे धीरे मेच्योरिटी आ ही जाती है।
तो डियर, आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन तो कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ, वो इस रिश्ते को ठीक करना चाहते हैं, वो आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं और वो गलती भी खुद करते हैं, रूठ भी जाते हैं, तो वो चाहते हैं कि आप उनसे बात करें। वो चाहते हैं कि कोई मिरेकल हो जाए और सब कुछ आप दोनों के दरमियान ठीक हो जाए। आप मैरिड हो या फिर अनमैरिड हो, लेकिन आपके पार्टनर ना आपसे प्यार की उम्मीद करके बैठे हुए हैं, आपसे माफ़ी की उम्मीद करके बैठे हुए हैं। ठीक है, I hope आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर थ्री, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके channel spiritual love double one double one में। आपने जिनके बारे में सोचकर पाइल नंबर थ्री चूज़ किया है, ऑप्शन नंबर थ्री चूज़ किया है, आप जानना चाहते हैं कि उनके दिल में आपके लिए क्या है, वो आपके लिए क्या Feel करते हैं, हुँ? वो आपको लेकर क्या सोचते हैं, उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए। तो डियर, पाइल नंबर थ्री, ये रीडिंग बहुत पॉजिटिव है, बहुत ही ज़्यादा। पता है, आप मिले उन्हें उनकी ज़िंदगी मिल गई, आप मिले उन्हें जीने की वजह मिल गई, आप मिले उन्हें खुशी मिल गई। समझ रहे हैं? आप नहीं जानते कि आप उनके लिए क्या हैं, आप नहीं जानते, आप उनके लिए उनकी दुनिया हैं, लेकिन आप खुद को रोक रहे हैं, आप खुद को प्यार करने से रोक रहे हैं, आप खुद को कंट्रोल कर रहे हैं, अपनी फीलिंग्स को, अपने एहसास को, अपने जज्बातों को दबा कर रखना चाहते हैं। आप समाज के बारे में सोच रहे हैं, आप लोगों के बारे में सोच रहे हैं, आप अपने पास्ट से निकलना नहीं चाहते हैं। हाँ, ये ना आपसे शादी करना चाहते हैं, ये आपके साथ अपनी दुनिया बसाना चाहते हैं, ये आपको ढेर सारा प्यार देना चाहते हैं, ये आपके ज़ख्मों पर मरहम बनना चाहते हैं, ये आपको यकीन दिलाना चाहते हैं कि ये आपका हाथ कभी नहीं छोड़ेंगे, ये कभी भी कभी भी आपको छोड़ कर नहीं जाएंगे, ये कभी भी आपको कोई शिकायत का मौका नहीं देंगे।
ये आपको अपनी ज़िंदगी बनाना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी का एक हिस्सा बनाना चाहते हैं। ये आपसे बहुत प्यार करते हैं। इनके साथ आपका लॉन्ग डिस्टेंस है। हमें लगता है कि फिफ्टी परसेंट लोग किसी न्यू पर्सन के लिए देख रहे हैं जो अभी हाल फिलहाल आपकी ज़िंदगी में आए हैं। कितने लोगों की ज़िंदगी में अभी इसी दिसंबर कोई न्यू पर्सन आया है? प्लीज़ कमेंट करिए हमें, कितने लोग किसी न्यू पर्सन के लिए देख रहे हैं। कुछ लोग तो सोशल मीडिया के थ्रू मिले हैं, एज डिफरेंस है कुछ लोगों के दरमियान, कुछ लोगों के दरमियान थोड़ा सा फिनेंशियल इशू भी हमें लग रहा है, एज डिफरेंस काफ़ी है। हमें लगता है कि थर्टी प्लस पर्सन है जिनके लिए आप ये रीडिंग देख रहे हैं। कुछ लोगों की तो फोर्टी प्लस एज है, और जो लोग ट्वेंटी प्लस लोगों के लिए रीडिंग देख रहे हैं वो काफ़ी इमेच्योर हैं, समझ रहे हैं, काफ़ी इमेच्योर हैं। देखिए, जिन लोगों को कम उम्र में प्यार हो जाता है ना, प्यार हो जाता है, उन्हें ज़िंदगी का बहुत ज़्यादा तजुर्बा नहीं होता, या फिर वो ओल्ड सोल हो जिसे बचपन से ही काफ़ी चीज़ों का तजुर्बा हो जाए, काफ़ी चीज़ों की समझदारी आ जाए उसके अंदर, वो बात अलग होती है। लेकिन कुछ लोग होते हैं ना जो जो बचपन का प्यार होता है कि लाइक बचपन में, वो बचपन में जो प्यार होता है वो प्यार नहीं होता है, वो एक अटैचमेंट होती है, एक आकर्षण होता है और एक समय पर वो ख़त्म हो जाता है, समझ रहे हैं। उस वक्त चीज़ों की हमें परख नहीं होती, समझ नहीं होती, वो सब एक नादानियाँ होती हैं, हम क्या बताएं। जब जैसे जैसे उम्र बीतती है समझ में आता है कि अरे ये गलती थी, ये गलती थी, ये गलती थी। बचपन में बिना सोचे समझे कमिटमेंट दे देते हैं, कमिटमेंट का मतलब ही नहीं जानते हैं कि कमिटमेंट देना क्या होता है। बचपन में बहुत सारी गलतियां हर इंसान से होती हैं, लेकिन हम यहाँ पर पाइल नंबर थ्री में उनकी बात बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कुछ लोग हैं जो किसी ऐसे पर्सन के लिए रीडिंग देख रहे हैं जो ट्वेंटी प्लस है, जो फिफ्टीन प्लस है। हाँ, बहुत कम कम एज के लोग हैं जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, लेकिन इधर आप उनके साथ रिश्ते में सफलता की उम्मीद मत रखना, क्योंकि देखिए अभी वो पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, अभी वो पढ़ लिख रहे हैं, अभी उनके थॉट्स स्टेबल नहीं हैं, अभी उन्हें दुनियादारी की परख नहीं है, आज नहीं कल वो बदल जाएंगे। अभी तो वो कुएं में जी रहे हैं। आपको पता है मेढक जब तक कुएं में रहता है तो उसे लगता है कि यही पूरी दुनिया है, लेकिन जब उसे तालाब में छोड़ दिया जाता है तो वो कहता है ओहो ये भी कुछ है। तो अभी आप एक मेढक के साथ रिश्ते में हैं, कल उसे तालाब मिल गया ना तो वो कुएं को छोड़ देगा, और तालाब के साथ फिर आगे उसे कोई नदी मिल गई तो फिर वो तालाब को छोड़ देगा, समझ रहे हैं। तो अभी उसकी लाइफ स्टेबल नहीं है, उसके थॉट्स स्टेबल नहीं है, उसका कमिटमेंट जो होगा वो उसमें स्टेबिलिटी नहीं होगी, उसके शब्दों में स्टेबिलिटी नहीं होगी। तो ये सब वक्त के साथ बदल जाने वाली चीज़ें हैं। लेकिन हाँ, यहाँ पर हमें कुछ लोग thirty plus, forty plus, thirty five plus, twenty five plus एज के जो नज़र आ रहे हैं, इनमें थोड़ी मैच्योरिटी है और ये बहुत स्ट्रांगली आपके साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। हम आपको क्या बताएं ये आपको किस कदर मोहब्बत करते हैं, हम आपको क्या बताएं ये आपको किस कदर चाहते हैं। अगर आप सोचें कि इन फ्यूचर ये आपके पास्ट को लेकर आपको टॉन्ट मारेंगे, आपके पास्ट को लेकर आपसे झगड़े करेंगे और आप अपने पास्ट में कहीं ना कहीं स्टक हैं, आप अपने पास्ट से आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं क्योंकि आपका पास्ट ख़राब है, तो ऐसा मत सोचिए। ये कभी भी आपकी फ्रीडम नहीं छीनने वाले, नहीं। ये आपको लेकर थोड़ा पॉजेसिव हैं। आ, हर इंसान पॉजेसिव होता है, हुँ? हर इंसान सोचता है कि जिससे मैं प्यार करूं वो सिर्फ मेरा हो, हर इंसान सोचता है। लेकिन जब बहुत ज़्यादा कोई रोक टोक करने लगता है ना, ये मत करो, वो मत करो, ऐसा मत करो, वैसा मत करो, इससे बात मत करो, उससे बात मत करो, तो वहाँ पर घुटन महसूस होती है, वहाँ पर घुटन महसूस होती है। लेकिन डियर, ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे इंसान हैं, इनके साथ आपका थोड़ा सा एज डिफरेंस है और लॉन्ग डिस्टेंस भी है, फिनेंशियल इशू भी है, लेकिन ये आपको दिल से, आत्मा से बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। कुछ लोगों के दरमियान हमें इंटरकास्ट इशू, रिलीजन इशू भी नज़र आ रहा है। पता है, ये सोचते हैं कि आपका इनका ना जन्मों जन्म का रिश्ता है और ये आपसे कभी अलग नहीं होना चाहते। गम है या खुशी है तू, मेरी ज़िंदगी है तू, आप इनका सब कुछ हैं। एक सॉन्ग है, हमें उसके लिरिक्स याद है पर अभी हम उस हम आपको वो सुनाएंगे नहीं। ज़रा सुन ले ज़रा, ऐ मेरे दिल सुन ले ज़रा, इसे आप ना यूट्यूब पर सुनिए। आपके पार्टनर की जो फीलिंग्स है ना, जैसे कि आप भाग रहे हैं, आप ज़िंदगी से भाग रहे हैं, आप प्यार से भाग रहे हैं, आप अपनी खुशियों से भाग रहे हैं। वो मूवी थी अभी ये बिग बॉस में करण कुंद्रा है ना, इसकी और जरीन खान की नाइनटीन ट्वेंटी, हाँ नाइनटीन ट्वेंटी ही थी। आप वो मूवी देखिए, मूवी मत देखिए, सॉरी, आप मूवी मत देखिए, आप उसका जो सॉन्ग है वो सुनिए, बहुत अच्छा सॉन्ग है। उसके एक एक जो लिरिक्स है ना, एक एक शब्द बहुत गजब के हैं। और ये समझ लीजिए अभी हम कुछ चीज़ें एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे हैं। क्या होता है ना, जो संगीत है ना वो इंसान की आत्मा है। हम म्यूज़िक को खुद से रिलेट क्यों कर पाते हैं? क्योंकि वो हमारी आत्मा से जुड़ा हुआ होता है, समझ रहे हैं? तो आप यहाँ पर जो एनर्जी है ना वो उस सॉन्ग से बिल्कुल मैच कर जाएगी। आप एक बार उस सॉन्ग को ज़रूर सुनना। सॉन्ग के लिरिक्स कुछ ऐसे हैं: ऐ दिल ठहर जा, जीने की कोई तू वजह ढूंढ ले, घबराना गम से तू ज़िंदगी का पता ढूंढ ले, तू प्यार कर इजहार कर, है प्यार ही गम की दवा, सुन ले ज़रा सुन ले ज़रा, ऐ मेरे दिल सुन ले ज़रा।
इसे हमने एक टाइम पर बहुत सुना है, लेकिन अपनी स्पिरिचुअलिटी के लिए फिर हमारी अंतरात्मा हमसे बोलती है जब हम किसी चीज़ को लेकर टूटे हुए होते हैं, अपने रिश्तों में हम बहुत ज़्यादा धोखे खाकर बैठे हुए होते हैं और हमें ज़िंदगी से प्यार नहीं होता, हमारे मन में नेगेटिव थॉट्स आते हैं, तो उस टाइम पर जैसे कि इस स्थिति में कोई हो तो और वो इसे अपने अपने लिए सुने, जैसे कि उसकी अंतरात्मा, उसका जो हायर सेल्फ है वो उससे कहता है कि ऐ दिल ठहर जा, जीने की कोई तू वजह ढूंढ ले, घबराना गम से तू ज़िंदगी का पता ढूंढ ले। आप एक बार सुनना भाई, कमाल का सॉन्ग है ये। और यहाँ पर ना ये पर्सन जो है ना आपको प्यार सिखाना चाहते हैं, ये आपसे कहना चाहते हैं कि गम से भागो नहीं, घबराओ नहीं, अपनी ज़िंदगी का पता ढूंढो, अपनी खुशियों का पता ढूंढो, सुनो तो सही कि आपकी आत्मा क्या कहती है। ये इंसान ना आपकी लाइफ कंप्लीट करने आया है। डियर पाइल नंबर थ्री, अगर हो सकता है कि आप में से कुछ लोग मैरिड हों, आपका डिवोर्स हो गया हो, आप बहुत ज़्यादा समाज के बारे में सोच रहे हैं, लोगों के बारे में सोच रहे हैं, आप अपनी ज़िंदगी के बारे में, अपनी खुशियों के बारे में नहीं सोच रहे हैं, बल्कि आप भी इनके साथ एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन Feel करते हैं, आपको भी लगता है कुछ तो है इससे। कहीं ना कहीं आप दोनों के जो सितारे हैं ना वो आप दोनों को मिला रहे हैं, एंजल्स आप दोनों को मिला रहे हैं। सोशल मीडिया के थ्रू बहुत सारे लोग मिले हुए हैं, एज डिफरेंस इशू बहुत सारे लोगों के दरमियान है। तो यहाँ पर ना ये पर्सन सिर्फ आपको देखकर कहीं ना कहीं अपनी फीलिंग्स छुपा लेते हैं, नहीं बताते कि चलो कोई नहीं, अगर आप इंटरेस्टेड नहीं हो, अगर आप भाग रहे हो तो फिर ये कब तक आपके पीछे नहीं पड़ना चाहते। वो चाहते हैं कि जिस दिन आपको दिल से इनसे प्यार होगा उस दिन ये आपसे इजहार करेंगे। और इनका नेक्स्ट एक्शन भी यही है कि अगर इन्हें थोड़ा सा ये समझ में आए ना कि हाँ आप भी मतलब इन्हें पसंद करते हैं, आपकी तरफ से भी कुछ है, तो ये तुरंत इजहार कर देंगे, तुरंत अपने प्यार को जाहिर कर देंगे आपके सामने। ये तुरंत अपने दिल की बात खोल कर रख देंगे कि आपसे शादी करना चाहते हैं, आपके साथ एक हैप्पी मैरिड लाइफ जीना चाहते हैं, आपको एक सम्मान भरी ज़िंदगी देना चाहते हैं, आपके घर बारात लेकर आना चाहते हैं अगर आप फीमेल हैं तो, मतलब, या फिर अगर आप मेल हैं तो आपके घर दुल्हन बनकर आना चाहते हैं, समझ रहे हैं। तो ये समझ लीजिए डियर, इनकी फीलिंग्स बहुत प्योर हैं आपके लिए। हम आपको एक सॉन्ग सुनाते हैं। जन्मों जन्म का तुझसे रिश्ता मेरा, मर के भी होंगे ना हम तुझसे जुदा, पाने की तुझको की है हमने खता, अब जो भी दुनिया चाहे दे दे सजा। जब भी लिखेगा तुझे ही लिखेगा, मेरी तकदीर में मेरा खुदा। जन्मों जन्म का तुझसे रिश्ता मेरा, मर के भी होंगे ना हम तुझसे जुदा। ये आपके साथ ना कई जन्मों का रिश्ता महसूस करते हैं, आपके साथ ना कई जन्मों का कनेक्शन Feel करते हैं। तो डियर, आप भी अपने अंदर से थोड़ा सा ये जो समाज वमाज का डर है ना, इसे निकालिए और अपनी ज़िंदगी को जीना शुरू करिए। कब तक सोचेंगे बताइए? आज ज़िंदगी आपके सामने बाहें फैलाकर खड़ी है और आप ज़िंदगी को इग्नोर कर रहे हैं। बाद में आप बहुत पछताएंगे, ध्यान रखना। पता है इनकी बहुत प्योर फीलिंग्स हैं, ये तो आपको मैनिफेस्ट भी कर रहे हैं, ये समझ लीजिए, क्योंकि आपसे मिलकर इन्हें भी लगा जैसे कि इन्हें खुशी मिल गई है, इन्हें इनकी ज़िंदगी मिल गई है, जिसे ये ढूंढ रहे थे इन्हें वो वजह मिल गई है, समझ रहे हैं? तो ये भी आपको कभी खोना नहीं चाहते, ये भी आपके साथ पूरी ज़िंदगी जीना चाहते हैं। और हम आपसे ये कहेंगे कि अगर ईश्वर ने आपकी ज़िंदगी में सच्चा प्यार भेजा है तो प्लीज़ इसे खोना मत, इसे एक्सेप्ट कर लेना। और पता है, एक सॉन्ग आप इनकी तरफ से और सुन लेना, वो वाला है ना, मेरी किस्मत के हर एक पन्ने पे, मेरे जीते जी बाद मरने के, मेरे हर एक कल मेरे हर एक लम्हे में तू लिख दे मेरा उसे, ए खुदा ए खुदा जब बना उसका ही बना। ये वाला ना आप ना उनकी तरफ से सुन लेना। हाँ, हमने आपको दो सॉन्ग सजेस्ट किए, आप ये दोनों सॉन्ग ना अपने पार्टनर की तरफ से सुनिए, आपको बहुत अच्छा लगेगा। जो चीज़ें हम बता नहीं पाए हैं, जो चीज़ें हम एक्सप्लेन कर नहीं पाए हैं, वो आपको सॉन्ग के थ्रू पता चल जाएगा, हमें पक्का पूरा यकीन है। हुँ? तो डियर पाइल नंबर थ्री, आपके पार्टनर आपके साथ घर बसाना चाहते हैं, आपको अपना नाम देना चाहते हैं, आपके साथ ज़िंदगी जीना चाहते हैं, आपके साथ शादी करना चाहते हैं, आपको बहुत सारा प्यार देना चाहते हैं, आपको हमेशा हमेशा के लिए अपनी ज़िंदगी बना लेना चाहते हैं। हुँ?
और उनका जो नेक्स्ट एक्शन है, अगर आपकी तरफ से थोड़ा सा उन्हें ये महसूस हो कि आप भी उनके साथ ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो वो तुरंत आपको कमिटमेंट दे देंगे, तुरंत तुरंत आपसे शादी कर लेंगे। वो यहाँ पर टाइम पास करने नहीं आए हैं हर किसी के तरीके। तो थोड़ा सा अपने पास्ट से निकलिए और ज़िंदगी में आगे बढ़िए, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में मत सोचिए, क्योंकि लोगों का काम तो कहना होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे। आपको लोगों की नहीं, अपनी परवाह करनी है, अपने खुशियों की परवाह करनी है। हुँ? और अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट भी कर सकते हैं, ठीक है। जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।